अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ keema aloo masala बनाने की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है और इतनी आसानी से बनता है कि बनाकर आपको मज़ा आ जाएगा। बहुत ईजीली बनेगा और इतना टेस्टी बनता है कि खाकर आपके घर वालों को मज़ा आ जाएगा। बहुत ही मज़ेदार बनता है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक प्रेशर कुकर लिया है। आधा कप इसमें तेल डाल देंगे। आप इसको पैन में भी बना सकते हैं। पैन की टाइमिंग बस अलग होगी, जो कि मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता दूँगी अगर आप इसको पैन में बनाना चाहते हैं। अब इसमें दो से तीन तेज़पत्ते डाल देंगे, छोटे छोटे से हैं ये। एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा और एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। जब ये क्रैकल हो जाएगा, इसमें एक कप डाल देंगे बारीक कटी प्याज। आ, ये एक लार्ज प्याज है जिसको मैंने फ़ाइन स्लाइस कर लिया है। और बस अब हमें यहाँ पर प्याज को हल्का सा गुलाबी हो जाने तक फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा इसको गोल्डन नहीं करेंगे, हल्का सा गुलाबी कर लेंगे। जब इसकी एजेस गुलाबी होने लगेंगी इस तरह से, तब हमें इसके अंदर कीमा शामिल करना है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा किलोग्राम मटन का कीमा। मैं मटन का कीमा यूज़ कर रही हूँ, लेकिन आप अपनी पसंद का कोई भी मीट यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। मैंने कीमे को अच्छे से धोकर छन्नी के ऊपर रख दिया था, एक्सेस पानी इसमें से निकल गया है। अब हमें यहाँ पर कीमे को थोड़ा सा भून लेना है जब तक ये ऑफ वाइट कलर का नहीं हो जाता है, जिससे क्या होगा, कीमे के अंदर का एक्स्ट्रा पानी जो है वो ड्राई हो जाएगा और कीमे के अंदर कोई स्मेल नहीं रह जाएगी। वरना अक्सर जब हम कीमा बनाते हैं तो उसमें एक महक रहती है। तो इसका सारा एक्सेस पानी ड्राई कर लीजिएगा। अब इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, कुछ पाउडर्ड मसाले डाल देंगे, एक टीस्पून नमक डालेंगे, एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाले का पाउडर, एक टीस्पून धनिए का पाउडर, एक तिहाई टीस्पून हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, लेकिन कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऑप्शनल है। और एक टीस्पून कुटा हुआ साबुत धनिया इसमें डालेंगे। कुटे हुए धनिए का टेस्ट अच्छा आता है, तो अगर आपके पास अवेलेबल है तो उसको कूट कर इसमें डाल लीजिएगा। और अब हम इसको भून लेंगे, थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे, बस दो तीन चम्मच पानी डालेंगे और खूब अच्छे से इसको भून लेंगे, जिससे कि अदरक लहसुन और मसालों वगैरह की जो कच्ची स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी। तो हम इसको चार से पाँच मिनट के लिए खूब अच्छे से भून लेते हैं। तो यहाँ पर हाई फ्लेम पर मैंने मसालों को पाँच मिनट के लिए करीब भूना है। अब हम डालेंगे इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, जिनका वज़न है तकरीबन सवा दो सौ ग्राम, और मिला देंगे इसको। टमाटर को फाइन चॉप कर लेंगे और अब इसको हम पाँच सात मिनट के लिए ढक देंगे, जिससे कि टमाटर सॉफ्ट और मुशी हो जाएंगे। तो ढक कर पाँच सात मिनट के लिए इसको पका लेते हैं। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर छः से सात मिनट के लिए मैंने पका लिया इसको और यहाँ पर हमारे टमाटर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसको छः से सात मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर और भून लेंगे। कीमा जितना अच्छे से भुना होता है उतना ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। तो खूब अच्छे से इसकी भुनाई कर लेंगे और आप देख सकते हैं टमाटर भी एकदम सॉफ्ट यहाँ पर हमारे हो चुके हैं और कीमा भी खूब अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें आलू शामिल करेंगे, लेकिन आलू को हम फ्राई करके इसमें ऐड करेंगे। तो पैन के अंदर दो चम्मच तेल गरम कर लेंगे और इसमें दो मीडियम साइज़ के आलू को छोटे छोटे से क्यूब्स में काट कर डाल देंगे। एक आलू को मैंने बारह हिस्सों में काटा हुआ है।
और अब इसको फ्राई कर लेते हैं। तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसमें गोल्डन क्रस्ट नहीं आ जाती है। इसके बाहरी तरफ इस तरह से हाई फ्लेम पर फ्राई करना है, बस गोल्डन क्रस्ट आने तक फ्राई करना है, गलाना नहीं है आलूओं को। आप अलग से पैन यूज़ नहीं करना चाहते तो कुकर के अंदर ही स्टार्टिंग में पहले आलू तल लीजिएगा, फिर उसके अंदर ज़ीरा प्याज वगैरह डालिएगा। तो यहाँ पर आलू में एक अच्छे से गोल्डन सी क्रस्ट आ गई है और कीमा भी खूब अच्छे से भुन चुका है। तो इस पॉइंट पर हमें इसमें तले हुए आलू शामिल कर देना है। जो तेल है वो भी मैं शामिल कर रही हूँ, आप चाहें तो तेल हटा सकते हैं। इसी टाइम अगर आप इसमें मटर ऐड करना चाहते हैं तो एक कप मटर आप इसमें ऐड कर लीजिएगा, चाहे वो फ्रोज़न हो या फिर जो नॉर्मल होती है फ्रेश, दोनों ही तरह की मटर इसी टाइम पर आप ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें पानी शामिल करेंगे, तो मैं इसमें एक कप पानी डाल रही हूँ। थोड़ा सा लिक्विड ही साइड पर होता है कीमा तो अच्छा लगता है, लेकिन कंसिस्टेंसी अपने अकॉर्डिंगली आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो मिला देंगे इसको। और अब यहाँ पर इस पॉइंट पर आप नमक वगैरह टेस्ट कर लीजिएगा, जो कुछ भी आपको कम लग रहा है ना नमक या फिर मिर्च वगैरह, तो इस टाइम आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब आप इसको दो तरीक़ों से पका सकते हैं, या तो इस तरह से ढक कर पका लें, खूब अच्छे से उबाल आ जाए तो धीमी आंच करके तकरीबन 20 से 25 मिनट पका लें, या फिर आप इसको प्रेशर कुक कर लें जैसे कि मैं कर रही हूँ। तो मैंने लगा दिया इसमें प्रेशर कुकर का ढक्कन और हाई फ्लेम पर एक सीटी आने देंगे। एक सीटी आने के बाद हम इसको धीमा कर देंगे और दो से तीन मिनट और पकाएंगे। ज़्यादा इसको नहीं पकाना है क्योंकि ये मटन का कीमा है, बहुत जल्दी गल जाएगा। जब इसका प्रेशर निकल जाएगा तब हम इसको खोलेंगे, गैस की फ्लेम को फिर से ऑन कर देंगे। अब हम इसको एक दो मिनट और पकाएंगे बस। तो इस टाइम पर आपको कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लेनी है, गाढ़ा करना है तो हाई फ्लेम पर ट्राई कर लीजिएगा, और अगर आपको थोड़ा सा और इसमें लिक्विड चाहिए, ग्रेवी चाहिए तो गर्म पानी इसमें डाल लीजिएगा। एक टीस्पून मैंने इसमें kasuri methi डाली है, लेकिन kasuri methi ऑप्शनल है, आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। बस दो मिनट इसको और पकाएंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको दो से तीन मिनट और पका लिया था लो फ्लेम पर, और यहाँ पर हमारा बहुत ही बेहतरीन तरीके का keema aloo masala बनकर तैयार है। एकदम dhaba style बनता है ये, बहुत ही टेस्टी बनता है। और आपने भी देखा इसको बनाने का तरीका भी निहायत ईजी है, बहुत आसान है। अब हरे धनिया के इसमें पत्ते डाल देंगे और हरी मिर्च किसी भी कीमे के टेस्ट को दुगना कर देती है, तो मैंने इसमें दो से तीन हरी मिर्च डाली है, अपने टेस्ट के हिसाब से आप हरी मिर्च डाल लीजिएगा। बस मिक्स कर देंगे और सुपर डिलीशियस, बहुत टेस्टी हमारा keema masala तैयार है आलू के साथ। तो बस अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो इस तरह आपने देखा कितनी आसानी से हमने ये बहुत ही टेस्टी सी डिश बनाकर तैयार कर ली। बहुत ही आसान मेथड है, लेकिन जो रिज़ल्ट्स हैं ना वो आउटस्टैंडिंग है। बहुत ही मज़ेदार कीमा बनकर तैयार होता है। एक बार आप इस मेथड से बनाकर देखें, मुझे पूरा यकीन है ये आपको बहुत पसंद आएगा। आप इसको रोटी से, चपाती से, चावलों से सर्व करिए, बहुत अच्छा लगता है। पाव वगैरह से भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। उम्मीद करती हूँ keema aloo masala की ये बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।